Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? आज के इस वीडियो में देख लेंगे वाले हैं हम लोग जो BA 2nd year में स्टूडेंट है, 2022 का पेपर देख रहे हैं। ये 2022 का पेपर है और हिंदी लिटरेचर का है, मतलब कि हिंदी साहित्य का पेपर है, साहित्य, ठीक है, हिंदी साहित्य का पेपर है। और ये जो पेपर है वो Rewa University का है, Rewa University का है। एक Rewa University के स्टूडेंट ने हमें इस पेपर को भेजा है, ठीक है। आप भी इस पेपर को देखो, जो भी आपका यूनिवर्सिटी का पेपर हुआ करे, आप किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं, चाहे एमपी से हो, बिहार से हो, ठीक है, आप उत्तराखंड से हैं या यूपी से हैं या फिर आप छत्तीसगढ़ से हैं, राजस्थान से हैं, तो आप हमें अपने पेपर को ज़रूर भेजिएगा। जो पेपर आपके पास है, पेपर जो भी आपका हुआ है वो हमारे व्हाट्सअप नंबर पर भेज दीजिए, seven zero three seven three two seven eight और थ्री एट पर आप पेपर को भेजेंगे ताकि हम उसका सोल्यूशन कर सकें और आपको क्लियर सोल्यूशन बता सकें कि इसका आंसर क्या रहने वाला है। जैसे कि इस पेपर में जो हुआ है Rewa University में, ये BA 2nd year का है, एक छात्र ने हमें भेजा है, हिंदी साहित्य का है, सेकंड पेपर है। फर्स्ट पेपर मैं पहले से अपलोड कर रखा हूं और मैंने जो क्वेश्चन आपको इंपोर्टेंट दिए थे 2022 में, वही क्वेश्चन रिपीट हुए हैं, मतलब कि हमने जो कहा वही हुआ है, ठीक है ना। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर देना, ठीक है। और कोई भी दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है, ओके। तो यहाँ बात करने वाले हैं 2000, देखो यहाँ जो पेपर हुआ था 2022 में, जो पेपर हुआ है अभी हाल ही में, परसों कल परसों पेपर हुआ है ये, तो 40 नंबर का पेपर हुआ था पूरा। 13 नंबर यदि आप ले आते तो पास हो जाते, ठीक है, 13 नंबर ले आते तो पास हो जाते, ठीक है। तो यहाँ बात की जाए कि यहाँ देखो प्रत्येक, यहाँ कह रहा है प्रश्न पत्र 3 खंडों में विभाजित है, प्रत्येक खंड के, ठीक है, सक्षम अंक आपके सामने दे रखे हैं, वो लगा है क्वेश्चन के। जैसे कि सेक्शन नंबर ए में यदि जाएं, खंड आ में जाएं, तो यहाँ देखो 15 नंबर का, 5 नंबर का, देखो यहाँ 5 क्वेश्चन दे रखे हैं, एक नंबर के हिसाब से 5 नंबर के हो जाते हैं। तो पहला क्वेश्चन को देख लेते हैं, ये ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है जिसे हम एमसीक्यू क्वेश्चन कहते हैं, बहुविकल्पीय क्वेश्चन आपके बने हैं। अब बहुविकल्पीय क्वेश्चन का आंसर तो पता होना आपको बहुत जरूरी है, तभी तो आप कुछ कर पाएंगे ना। तो मैं यहाँ आपको आंसर बता देता हूँ, प्रत्येक क्वेश्चन का सटीक आंसर क्या होगा, देखो ध्यान से। यहाँ जो पहला क्वेश्चन दे रखा है वो बोला गया कि भारत संघ की राजभाषा को स्वीकार किया गया, तो वो 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को स्वीकार किया गया था। ये तो सभी को पता होगा, चौदह सितंबर, 14 सितंबर को ही हिंदी दिवस भी मनाया जाता है, ये सभी को पता होगा। 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को राजभाषा घोषित किया गया था। वही बात की जाए, देखो कांता प्रसाद गुरु जी के द्वारा लिखित ग्रंथ कौन सा था, आपको पता है, वो था हिंदी व्याकरण। हिंदी व्याकरण कांता प्रसाद द्वारा गुरु द्वारा जी द्वारा लिखा गया था इसको। तो जिसने भी ऑप्शन नंबर सी लगाया है बिल्कुल राइट होगा। तीसरे ऑप्शन की यदि बात करें कौन सा आंसर राइट था, तो देखो आप पेपर को जरूर भेज देना, जो भी आप पेपर पे, जो भी आपका किसी भी यूनिवर्सिटी से आप पेपर को जरूर फोटो खींचकर या फिर पीडीएफ बनाकर हमें जरूर सेंड करें। हमारा व्हाट्सएप नंबर आपको मैंने बता रखा है seven zero three seven three two seven eight, ठीक है, और थ्री एट। आप इस पर मुझे व्हाट्सअप करेंगे और कोई भी दिक्कत है, कोई परेशानी आ रही है, आप इस पर नंबर पर कॉल करिए, मैं आपको उस प्रॉब्लम को सोल्यूशन निकालूंगा और आपको दूंगा, ठीक है। आपके साथ यूएफएम लग जाता है, यूएफएम जिसे कहते हैं, आप नकल करते हुए पकड़े जाते हैं तो भी कोई दिक्कत आती है तो हम आप एक तुरंत कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बारे में हम गाइड करके बता सकते हैं कि इसका सोल्यूशन क्या रह सकता है, आप क्या करना चाहिए आपको, ठीक है। और यहाँ देखिए बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश की दो सभी बोलियां का समूह नाम क्या होता है? तो मध्य प्रदेश की जो सभी बोलियां हैं वो बुंदेली भाषा के नाम से जानी जाती हैं, ठीक है। बुंदेलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, वो बड़ी बहुत लड़ी मर्दानी, वो तो झांसी वाली रानी थी, है ना। तो वो झांसी वाली जो झांसी है, उत्तर प्रदेश में जो झांसी है, तो वो एमपी के बराबर में मध्य प्रदेश के पड़ोसी जिला है, आप इस तरीके से कह सकते हैं। जब पड़ोसी जिला है तो आप कह सकते हैं, ठीक है, तो तो आप समझ सकते हैं कि भैया जब पड़ोसी जिला है तो मध्य प्रदेश में तो बुंदेलखंड बोली जाती होगी, तभी तो बोला जाता है। जैसे कि बनारस है, ठीक है, और तो ये क्या है, बिहार, बिहार की भाषा ज़्यादातर बोलता है, पड़ोसी बोलता है ना, तो वही चीज़ है। तो यहाँ आपका क्लियर हो जाता है। वहीं बात करें इसके तीसरे चौथे क्वेश्चन की ओर, चौथा क्वेश्चन आपके सामने है। देखो चौथा क्वेश्चन इस तरीके से पूछा गया हमसे, यहाँ बोला गया कि हिंदी साहित्य के इतिहास को कितने कालों में विभाजित किया गया? तो कितने कालों में बेटा? चार कालों में विभाजित किया गया। हिंदी साहित्य के इतिहास को चार कालों में विभाजित किया गया था, ठीक है। और वही बात की जाए पांचवें क्वेश्चन की, तो आप जानते हैं छप्पे छंद कह रहा है। देखो जो छप्पिया बोल देंगे इसको, छप्पिया, ठीक है, छा पा पपिया, ऐसे छपतिया नहीं होता है, छपपिया होता है, आधा पा होता है, ता नहीं होता आधा। छप्पिया छंद किन दो छंदों से मिलकर बनता है? तो आपको बताया रोला। मैं कहता है छपछा, देखो बच्चा जब पानी में बैठता है, जब पानी में नहाता होता है तो छप छप करता है, हाथों से छप छप करता है, आपको पता होगा बाला जो बच्चा होता है वो छप छप करता है। तो जब छप छप करेगा तो रोला, रो रो के छप छप करेगा, उल्लाला, तो कहता है रो रोला और उल्लाला। तो जिसने भी किया है ऑप्शन नंबर दिया है छपिया का कुंडली और उल्लाला, बिल्कुल राइट हो जाएगा। यहाँ हम सी ऑप्शन को जिसने भी लॉक किया है परम सत्य आंसर हुआ, ठीक है। अब देखिए और क्वेश्चनों को हम देखते हैं जिसमें कौन कौन से क्वेश्चन जो रिटन एग्जाम के थ्रू पूछे गए थे। अब यहाँ देखिए, यहाँ सेक्शन नंबर खंड बी में पहुंच जाते हैं। खंड बी में लघु उत्तरीय प्रश्न पूछे गए तो तीन नंबर का एक होगा, कह सकते हैं, ठीक है, तीन नंबर का एक है, पांच प्रश्नों के उत्तर आपको देना है, पंद्रह नंबर का हो जाएगा, आप देख लीजिए। दूसरा क्वेश्चन है हिंदी की उपभाषाओं का परिचय बताइए। हिंदी की जो उपभाषाएं हैं, ठीक है, हिंदी की जो भाषाएं होती हैं और उपभाषाएं होती हैं उनकी बात की गई है, ठीक है, उन भाषाओं के बारे में बोला गया है। तो उपभाषाएं आपकी कितनी है, पांच उपभाषाएं हैं, ठीक है, पांचों भाषाओं के बारे में आपको एक्सप्लेन करना था, आपको ये पूछा गया। वही उपसर्ग किसे कहते हैं, आपको सुधारण सहित, उपसर्ग को सुधारण सहित आपको बताना है, ठीक है, उपसर्ग क्या होते हैं उनके बारे में। वही तीसरा क्वेश्चन जो चौथा क्वेश्चन पूछा गया वह पूछा गया हिंदी भाषा के उत्तरोत्तर जो समृद्धि के लिए एक प्रसार करना चाहिए तो वो कौन सा करना चाहिए, वो हमसे पूछा गया। वहीं पांचवा क्वेश्चन टिप्पणी लिखी गई, आत्मकथा किसे कहते हैं, आत्मकथा पर, ठीक है, आत्मकथा वो होती है जो हम खुद की अपनी आत्मकथा लिखते हैं, ठीक है, तो यहाँ आपको देखना है। और वही बात की जाए नेक्स्ट, यहाँ देखो छठा क्वेश्चन है हिंदी साहित्य के इतिहास को कितने कालों में बांटा गया, तो आप कहोगे समय साहित्य के नाम बताना है, समय और साहित्य का नाम बताना है किस समय बांटा गया, ठीक है, वो चीज तो आपको पता है चार कालों में बांटा गया था, उनके बारे में आपको एक्सप्लेन करना था। वही बात की जाए सातवें क्वेश्चन की, तो निर्गुण भक्ति काव्य के परिचय बताना है, निर्गुण भक्ति काव्य के कौन कौन है। और देखो भारतेंदु युग के समान विशेषताएं, भारतेंदु युग की समान विशेषताएं कौन कौन सी है, ये क्वेश्चन पूछा गया। वही बात की जाए, देखो हमसे पांच क्वेश्चन पूछे गए, लेकिन यहाँ हमसे जो क्वेश्चन पूछे गए वो आ, आ, बात की जाए तो कह सकते हैं कि चार से देखो दो से लेकर ग्यारह तक है तो मतलब नौ क्वेश्चन हमसे पूछे गए, नौ नहीं बारह तक है ना, बारह क्वेश्चन तक है, तो हमसे ग्यारह क्वेश्चन पूछे गए। ग्यारह क्वेश्चन जो पूछे गए हमसे, तो ग्यारह क्वेश्चन में से हमें पांच क्वेश्चन करना है, ये बोला गया है। तो यहाँ कह रहे हैं छंद किसे कहते हैं, छंद के तत्व बताइए, कितने तत्व होते हैं छंद के, तो छंद किसे कहा जाता है, स्थायी भाव किसे कहा जाता है, सुधारण सहित आपको बताना है स्थायी भाव, ठीक है। और वहीं जो ग्यारहवां क्वेश्चन अलंकार की परिभाषा आपको बताना है, जो काव्य की शोभा बढ़ाता है उसे अलंकार कहते हैं, और अलंकार के भेद कितने होते हैं, दो भेद होते हैं, शाब्दिक अलंकार और आर्थिक अलंकार, ये आपको सभी को पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया हिंदी गद्य के विविध की विधि विधाओं के स्वरूप आपको प्रकाश डालना है, ये क्वेश्चन पूछा गया। अब सेक्शन नंबर यदि सी की बात करें, खंड सा की बात करें, तो यहाँ लॉन्ग क्वेश्चन पूछे गए, दो क्वेश्चन करना है, दस नंबर के हिसाब से बीस नंबर के हो जाते हैं। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, और हाँ जो हम क्वेश्चन देते हैं वही पेपर में आता है, इस बात को आपको याद रखना है, तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना है। बोर्ड की बात करें तो यहाँ देखो प्रश्न दस अंकों के आपको बताना है, यहाँ बोला गया है तेरह का देखो दस अंक है, आपको दो प्रश्नों के उत्तर देना है। यहाँ बोला गया है पहला क्वेश्चन देखो यहाँ से लेकर यहाँ तक दो क्वेश्चन दे रखे हैं। यहाँ कह रहे हैं खड़ी बोली के संक्षिप्त परिचय देते हुए उनकी प्रमुख विशेषताओं पर प्रकाश डालना है। और वहीं बात की जाए शब्द भंडार से आप क्या समझते हैं, हिंदी के विकास में उनका योगदान क्या रहा, यह क्वेश्चन पूछा गया। और वहीं बात की जाए नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया हमसे, देख लीजिए वो क्वेश्चन पूछा गया था आपको किसी दो क्वेश्चनों के आंसर देने हैं। यहाँ लगभग में आपके जो क्वेश्चन है वो छः क्वेश्चन है, और छः क्वेश्चन में से आपको दो क्वेश्चन देना है, जो भी आपका दिल करे वो आंसर दे सकते हैं। जैसे कि यहाँ तीसरा क्वेश्चन पूछा गया, हिंदी साहित्य के हिंदी साहित्य के इतिहास काल विभाजन का संक्षिप्त बताना है। तो इतिहास काल विभाजन चार था, मतलब चार भागों में विभाजित किया गया था, उस विभाजन के आपको औपचारिक जो प्रकाश डालना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया चौथा कि भक्तिकालीन काव्य के संक्षिप्त परिचय देते हुए उनकी विशेषताओं के बारे में बताना है। और जो पांचवा क्वेश्चन पूछा गया वो हिंदी गद्य की विविधि जो विविध विधाओं के स्वरूप और उनका विकास पर प्रकाश डालना है, किस तरीके से विविध विधाओं मतलब कि हिंदी गद्य का विकास कैसे हुआ वो आपको पूरा अलंकार के भेद लिखते हुए अलंकारों का सुधार सहित बताना है। अलंकार के भेद की बात की जाए, दो भेद होते हैं बेटा अलंकार के, एक होता है शाब्दिक अलंकार, एक होता है आर्थिक अलंकार। आर्थिक अलंकार शाब्दिक अलंकार अलग अलग होते हैं, ठीक है। जो अर्थ के साथ काव्य की शोभा बढ़ाते हैं वो चीज अर्थ अलंकार कहलाते हैं, ठीक है, समझ रहे हैं ना। जो शब्द बढ़ाते हैं उन्हें शब्द अलंकार बोलते हैं। इस तरीके से आपको याद करके थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन करना था, बाकी कुछ नहीं था। बहुत अच्छा पेपर आया था। और आज से आपकी वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइएगा। आशा करता हूँ वीडियो पसंद, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर देंगे और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करेंगे। Thank you for watching video. Channel को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और जो भी पेपर हो वो पेपर को हमें व्हाट्सएप नंबर पर सेंड कर देना है, ओके। बाकी हम उसका सोल्यूशन करके आप तक पहुंचा देंगे। Thank you.